Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के प्रश्नों की, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, एक निश्चित धनराशि पर बारह परसेंट की दर से छह वर्ष तथा बारह वर्ष में अर्जित साधारण ब्याज का अनुपात कितना है। साधारण ब्याज का फॉर्मूला आपको मालूम है, simple interest बराबर पी आर टी बट्टे सौ, यही होता है। अनुपात इनका पूछ रहा है, simple interest बराबर पी आर टी बट्टे सौ, यह साधारण ब्याज का फॉर्मूला होता है। हमने दो बार इसको इसलिए लिखा है क्योंकि अनुपात पूछ रहा है दोनों का अलग अलग। चलिए यहां पे ध्यान दीजिएगा, ये मेरा simple interest है बराबर, प्रश्न में कहीं पे भी प्रिंसिपल नहीं दिया गया तो मैं प्रिंसिपल को ऐसे ही लिखूंगा। रेट मेरा कितना दिया गया है, बारह परसेंट का रेट है तो मैं बारह लिखूंगा। टाइम मेरा कितना है, छह वर्ष का है, छह लिखूंगा, बटे में कितना है, सौ है, बराबर simple interest बराबर प्रिंसिपल मेरा नहीं पता, रेट मेरा बारह परसेंट का है और टाइम मेरा कितना है, बारह वर्ष का। यहां पे छह वर्ष का टाइम है पहले वाले में, दूसरे वाले में बारह वर्ष का टाइम है और बटे में कितना भैया, सौ। चलिए simple interest से simple interest कट जाएगा, प्रिंसिपल से प्रिंसिपल कट जाएगा, बारह से ये बारह कट जाएगा, सौ से ये सौ कट जाएगा, छह एक कम छह कटेगा, छह दूने का बारह, तो ये क्या हो गया भाई, एक अनुपात दो। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है, पहला ऑप्शन। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, पचास रुपए का छह महीनों में प्रत्येक महीने के लिए दस परसेंट की दर से साधारण ब्याज ज्ञात करो। बहुत अच्छा सवाल है। अब देखिए दर कितनी है हमारे पास, दस परसेंट की दर है, है ना, और रुपया कितना है, पचास रुपया है। अब इसको आराम से आप सॉल्व कर सकते हो, बिना फॉर्मूले के भी इसे सॉल्व कर सकते हो। पचास रुपए हैं आपके पास छह महीने के लिए, है ना, छह महीने के लिए पचास रुपए हैं और रेट है दस परसेंट की, यानी कि दस परसेंट का मान कितना है आपके पास, पचास रुपए है। तो एक परसेंट का मान कितना हो जाएगा भैया, एक परसेंट का मान हो जाएगा पांच रुपया, एक परसेंट का मान पांच रुपया हो जाएगा। अब ये जो दस परसेंट की दर है, याद रखना, ये जो दस परसेंट की दर है आपकी, ये कितने समय के लिए है, ये कितने समय के लिए होती है, प्रत्येक महीने के लिए दस परसेंट की दर, यानी कि एक महीने की दस परसेंट की दर है, एक महीने की दर दस परसेंट है, एक महीने की दर दस परसेंट है।
एक महीने की। तो छह महीने की कितनी हो जाएगी भैया? एक महीने की दर दस परसेंट है तो छह महीने की कितनी हो जाएगी? समझ रहे हो ना, प्रत्येक महीने छह महीनों में प्रत्येक महीने के लिए दस परसेंट की दर है, प्रत्येक महीने के लिए दस परसेंट। अब हमने क्या किया, हमारे पास पचास रुपए थे, दस परसेंट की वैल्यू पचास पर पे तो एक परसेंट की वैल्यू पांच रुपया, एक परसेंट की वैल्यू पांच रुपया। साधारण ब्याज ज्ञात करो भाई, साधारण ब्याज क्या हो जाएगा? एक परसेंट की वैल्यू पांच रुपया तो छह परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तीस रुपया। भाई छह परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तीस रुपया। तो हमारा तीस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। साधारण ब्याज क्या है? तीस रुपया। देखो साधारण ब्याज बराबर क्या फॉर्मूला होता है? पी आर टी बट्टे सौ। प्रिंसिपल पचास रुपया, रेट दस, टाइम छह बट्टे सौ, दो जीरो से दो जीरो गए, पांच छिक्के तीस, सवाल खत्म। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, साधारण ब्याज की एक निश्चित दर पर आठ सौ रुपए तीन वर्ष में नौ सौ छप्पन रुपए हो जाते हैं। यदि इसी अवधि में यह मूलधन एक हजार बावन रुपए हो जाता है तो ब्याज की दर में वृद्धि का प्रतिशत क्या है? देखिएगा आठ सौ रुपए कितने रुपए हैं? आठ सौ रुपए कितने हो गए? नौ सौ छप्पन रुपए हो गए ना, नौ सौ छप्पन ही तो हो गए। तीन वर्ष में समय कितना लगा? तीन वर्ष का समय लगा। क्लियर है इतनी बात? अब आठ सौ रुपए नौ सौ छप्पन हो गए तो वृद्धि कितने की हुई है? एक सौ छप्पन की। जो वृद्धि हुई है वही तो हमारा ब्याज है। तीन वर्ष में ब्याज कितना हो गया हमारा? एक सौ छप्पन रुपया हो गया। क्लियर है इतनी बात? समझ में आ गया ना सभी को? चलिए अब इसी को हम क्या करेंगे, सॉल्व करते चले जाएंगे और हमारे प्रश्न का आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए नौ सौ छप्पन हो जाते हैं। यदि इसी अवधि में यह मूलधन, इसी अवधि में यह मूलधन एक हजार बावन रुपए हो जाता है तो ब्याज की दर क्या है? सबसे पहली बात तो यह, मूलधन हमें पता नहीं है। अब मेरे पास आठ सौ रुपए हैं, मूलधन आठ सौ रुपए, तीन वर्ष में नौ सौ छप्पन हो गए तो एक सौ छप्पन रुपए मेरा ब्याज हो गया। ब्याज मेरा भैया कितना हो गया? एक सौ छप्पन रुपए हो गया। अब simple interest बराबर क्या होता है आपको अच्छे से तन मालूम है, पी आर टी बट्टे सौ। simple interest एक सौ छप्पन रुपया है, प्रिंसिपल आठ सौ रुपया है, रेट मेरे पास नहीं पता क्या है, रेट नहीं पता, टाइम तीन वर्ष का है, बटे में कितना है सौ। दो जीरो से मैं ये दो जीरो कटा दूंगा, कट गया ना। चलिए दो जीरो से तीन जीरो कट गया, तीन से कटाऊंगा मैं, तीन पंजे पंद्रह, तीन दूने का छह, बावन बार में कट गया ना, बावन बार में कट गया। अब मैं इसे आठ से कटाऊंगा, इसको आठ से इसको कटाऊंगा, आठ से कटाऊंगा, आठ चौक बत्तीस, आठ पंजे चालीस, आठ छिंग अड़तालीस, चार बचेगा नहीं जाएगा दशमलव चालीस, आठ पंजे चालीस, छह दशमलव पांच निकल के आया। क्या निकल के आया? रेट। रेट निकल के आया मेरे पास छह दशमलव पांच परसेंट का, ये मेरे पास रेट हो गया। अब देखिएगा क्या बोला था हमसे? इसी अवधि में यह मूलधन, यह मूलधन मतलब यही आठ सौ रुपए इसी अवधि में, इसी अवधि का मतलब इसी वर्ष में, इसी तीन वर्ष में कितना हो गया था? एक हजार बावन हो गया था। तो कितना ब्याज बढ़ गया यहाँ पे? दो सौ बावन रुपया बढ़ गया है ना, दो सौ बावन बढ़ गया। तो वृद्धि का प्रतिशत क्या है? वृद्धि का प्रतिशत क्या है? देखिएगा, simple interest बराबर आप अच्छे से फॉर्मूला जानते हैं, ब्याज कितना है मेरा? दो सौ बावन। सीधा फॉर्मूला नहीं लिख रहा मैं, सीधा प्रश्न को कर रहा हूं। simple interest लिख लिया मैंने, ब्याज लिख लिया दो सौ बावन रुपए। प्रिंसिपल क्या है मेरे पास? आठ सौ रुपए। रेट मेरे पास कितना निकल गया है? छह दशमलव पांच का रेट निकल के आ गया। तो मैं छह दशमलव पांच लिख लूं या नहीं लिखूं? चलिए मैं नहीं लिखता, अभी निकालता हूं ना नया, तभी तो पता चलेगा। पी आर रेट निकालना है, टाइम तीन वर्ष का है और बटे में कितना भैया? सौ। फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमने लिख लिया। दो जीरो से सीधा सीधा दो जीरो कटा लो, तीन से कटाऊंगा तीन अट्ठे चौबीस, एक बचेगा बारह, तीन चौके बारह चौरासी हो गया। अब आठ से कटाता हूं इसको मैं, आठ एकम आठ कितना हो गया भाई? आठ एकम आठ हो गया, ना जाने का जीरो, भाई आठ से कटाऊंगा ना, ना जाने का जीरो, चार दशमलव चालीस, आठ पंजे चालीस, दस दशमलव पांच हो जाएगा। यानी कि रेट यहां पे मेरा कितना निकल के आया, ये रेट कितना निकल के आया? दस दशमलव पांच। पहले कितना रेट था मेरे पास? छह दशमलव पांच, अब कितना निकल के आया? दस दशमलव पांच। तो हमें वृद्धि का प्रतिशत बताना कितने की वृद्धि हो रही है। तो साढ़े छह से साढ़े दस हो गया, तो कितने की वृद्धि हुई भाई? चार परसेंट की वृद्धि हो गई। बी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है आपका। क्लियर हो गया ना सभी को? अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक औरत प्रत्येक वर्ष के प्रारंभ पर चार हजार रुपए प्रति वर्ष पांच परसेंट के चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर निवेश करती है, वह दूसरे वर्ष के अंत में कितने रुपए निवेश करेगी? यानी कि दो वर्ष का तो ब्याज उसे पूरा मिल जाएगा, फिर उसके बाद जो निवेश करेगी वही बताना है। चलिए, रुपया कितना है? चार हजार रुपया है। मैंने पहले ही बोला था कि साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के प्रश्न की बात करेंगे। अब जो प्रश्न है वो चक्रवृद्धि ब्याज का है। चार हजार रुपए पांच परसेंट की दर पे वो रखेगी, तो सौ में पांच जोड़ेंगे तो इसका मतलब एक सौ पांच परसेंट का मतलब बटे में सौ। अब ये इसको कितने समय के लिए रख रही है भाई? कितने समय के लिए रख रही है? दो वर्ष के लिए, है ना। उसने ये तो बोला है कि दूसरे वर्ष के अंत में कितने रुपए निवेश करेगी, इसका मतलब दो वर्ष के लिए जमा कर रही है वो। पहले वर्ष के लिए एक सौ पांच बट्टे सौ, फिर एक सौ पांच बट्टे सौ, दो वर्ष के लिए तो दो बार लिखना, तीन वर्ष के लिए होगा इसे तीन बार लिखना। चलिए कटा लीजिए इसको, पांच से कटाऊंगा इक्कीस बार में, पांच से कटाऊंगा बीस बार में, पांच से ये भी इक्कीस बार में, पांच से ये भी बीस बार में। चलिए दो जीरो से ये दो जीरो कट गए, दो दुने का कितना हो जाएगा भैया? चार, चार से चालीस कट जाएगा दस बार में।
इक्कीस इक्कीस का मल्टीप्लाई चार सौ इकतालीस, फिर मल्टीप्लाई दस से होगा तो एक जीरो बढ़ जाएगा। चार हजार चार सौ दस रुपया देखिए किस ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में। तो कितने रुपए निवेश करेगी दो वर्ष के अंत में, चार हजार चार सौ दस रुपया निवेश करेगी। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, कोई धनराशि आठ परसेंट प्रति वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की जाती है, यदि पहले वर्ष का ब्याज बहत्तर रुपए हो तो दूसरे वर्ष का ब्याज ज्ञात करो। बहुत अच्छा सवाल है। हमको यह पता है कि पहले वर्ष का ब्याज बहत्तर रुपए है, तो चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है, जब पहले वर्ष में बहत्तर मिला है तो दूसरे वर्ष में भी बहत्तर मिलेगा। क्लियर है इतनी बात भाई? पहले वर्ष में बहत्तर मिला है तो दूसरे वर्ष में भी बहत्तर मिलेगा, लेकिन ब्याज पे भी ब्याज मिलता है। चक्रवृद्धि ब्याज का मतलब क्या है? चक्रवृद्धि ब्याज का मतलब है ब्याज पे भी ब्याज मिलता है। तो हमें प्रतिशत वैल्यू कितनी है, आठ परसेंट, यानी कि आठ परसेंट का ब्याज है। आठ परसेंट की दर से हमें ब्याज कितना मिला, बहत्तर रुपए मिला, है ना। एक वर्ष का ब्याज बहत्तर मिला आठ परसेंट की दर से। अब ब्याज पे भी ब्याज मिलेगा, तो ब्याज पे भी ब्याज मिलेगा, किस रेट से मिलेगा, आठ परसेंट की दर है तो इसी से मिलेगा ना। तो बहत्तर पे आठ परसेंट निकाल लो भाई, इस ब्याज पे अब हमें ब्याज निकालना है, तो आठ परसेंट की दर है तो आठ परसेंट की दर से निकालना है। आठ परसेंट, परसेंट का मतलब बटे में सौ, ठीक है। आठ का मल्टीप्लाई कर दो बहत्तर से तो ये पांच सौ छिहत्तर हो जाएगा, बटे में कितना है सौ, दो जीरो है तो दो संख्या बाद दशमलव लगा दो, यानी कि पांच दशमलव सात छह इतना ब्याज इसे और मिलेगा, तो इतना इसमें और जोड़ दो, यानी कि पहले वर्ष में बहत्तर मिल रहा है तो दूसरे वर्ष में बहत्तर तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन ब्याज पे भी ब्याज मिलेगा जो कि हमारा पांच दशमलव सात छह है। तो टोटल कितना हो गया भाई, बहत्तर में पांच जोड़ो सतहत्तर दशमलव सात छह। देखिए किस ऑप्शन में, सतहत्तर दशमलव सात छह, सतहत्तर दशमलव सात छह सी ऑप्शन में दिया गया है। यह हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया वीडियो को तो लाइक जरूर कर दें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।